हिलो दोस्तो जैसा के देख पा रहे हैं होंडाइ की ग्रेन आइटेन्स..? 2014 का मोडल है पेटरोल पा रहहे है। फूर इंञे सुल क्या है? ए लिए हिटर बटन जो देख पा रहे है वह पूरा गूम नहीं पा रहे है। दिधो को आकर कहा है ठोग कि प्रॉपर नहीं घूंपा रहा कि इसको खोल के देगेंगे इसको रिप्यपैर करेंगे इसको रिपैर कोलने के लिए सबसे पहले मेरे घरी Candi खाने का समय का जो आ μेटर का साइबर कोलना पड़ेगा और उसके बाद फीज्वॉक्स चो ए जो चुभरह रहता है , उसको दबा के रखता है , उसके बाद यह ज you रही आपना यह फािवर खुलना पड़ेगा , .. वे यो का दोनो उसके बाद यह निकल जायेगा Max , एक स्कुल कोल्व झाएगा दीद गाल हम इसको निकालके फिर आपको आगे दिखाता हूँ तो देख पार है इसका देती है चारो बाद नेती हीटर का और मोंड बटन का अंहीं निकाल दिया हूँ हो और यह दो सौकिट रहेगी आखि- एक हात से अपने कुछ जम नहीं रहे यह तो my mind You should saw these socket निकाल के फिर आपको बाहर लेकर दिखाता हूं जैसा कि आप देख पार है मैं दोनु手 किट निकाल दिया हूं अब इसको बाहर ले लेता हूं कि झाल कि एजो देख पार है ना कि बटन यहें से sleep मारता है स्लीप क्यों मारता है इसका रीजन मैं आपको बता देता हूँ यह जो फ्लैब देख रहे हैं यह कंट्रोल यूनिट में जो रहता है यह वाली आप देख पा रहे हैं इसमें धूल मट्टी वगरे कितना बैठा होगा है इस अब देख पा रहे हैं बहून होने लगता है फिर न ही घूम पा रहा है जल्दी इसके वह वहसे वहां से स्लीप मानने लगता है युह रीजन है तो चलो हम इसको ग्रीसिंग होगे रहे करेंगे ग्रीसिंग ऐर करेंगे फिर फियर आग kör आपको दिखांग मैं इनलो दोस्तों जैसा कि देखने क्लीन कर देता हो, पहले फूरी तरीक के है Спर शेवर darf और अब देख पार्ये भार्याई, प फिर आग IlAY और आपको दिखाऊंगा पर आप देख पार है मैं सको पूरा एक बद दाखा है, और लाँको बाढिके यह थो वैष्था पे बयर सफेवर सबनास आप देख पार है हमने इसको क्लीन करके ग्रीसिंग उगर करके फिरी कर दिया हूं अभी फिरी घूम रहे है चलो फिर आगे हम अम देख पार है यह रही कंट्रोल पैनल अपनो हम इसमें अच्छा से प्रिस्टे कर दिते हो जो भी कच रहा है हो गरा सब निकाल देंगे इसका और इसमें एक कार्या करम करना पड़ता है कि ये स्लीट जो कट-कट की आवा जाता है तो नीचे से हमको पैकिंग करना पड़ेगा फिर वो करके साफ करके फिर आपको दिखाता हूँ जैसा कि आप देख पार है मैं इसको क्लीम कर चुका हूँ पूरा देख रहा है जारासा भ दालूंगा ये जो फ्लैप ये जो कियर जैसा बॉक्स है ये पट्ती के नीचे में एक पेपर डालूंगा तके ये और दोनुव के बीच में आपस में डिस्टेंस ना बने के से वजएसे ही सलीप मारता है तो चलो मैं एक paper डाल के दिखा देता हूँ, यह वाला paper डालूँगा मैं, ताकि दोनों के बीच आपस में bonding बने रहे, तो चलो मैं आपको फिर यह करके इसको paper मार के दिखा देता हूँ, यह दोस्तों जैसा कि देख पा रहे हैं, मैं इस साइड इधर paper मार दिया हूँ, ताकि आप देख रहे हैं, मैं इधर से fabric उसे chip का दिया हूँ, ताकि यह joint छोड़ ना दे, और इसमें हम हलकाल का grease डाल देते हैं, ज्यादा मैं डालने का grease, हलका ही डालने का grease, चलो हम इसको फिटिंग करते हैं, ग्रीश दाल के अंदर फिटिंग करके फिर आपको दिखाता हूँ जैसा कि आप देख पार हैं, मैं इसको फिटिंग कर दिया हूँ, दोनों socket होगरे लगा दिया हूँ, और cable होगरे लगा के चारो screw लगा करके फिर मैं आपको दिखाता हूँ, जैसा कि देख रहे हैं, मैं इसको फिटिंग कर दिया हूँ, अब सब हम पैनल होगरे फिटिंग करके वह हो गया सक्सेस्फुल तो चलो अब हम इसका ये वाला पैनल फिट कर देते हैं फिर हीटिंग लिएटर और हीटर का टेमपरेचर और कुलिंग का टेमपरेचर चेक करके फिर आपको दिखा देता हूं तो जैसा कि आप देख पार हैं अपना सब फिट कर दिये हैं और अब अपना गाड़ी चालू है और एसी चालू रखे हैं और कुलिंग टेमपरेचर आप देख लीजे 8.4 पे आ चुका है 8.7 यानि कुलिंग प्रोपर हो रहा है अब हम इसका ब्लोड वागर है सब प्रोपर चल रहा है ये मॉट बटन भी प्रोपर चल रहा है और हम हीटर हाई पर करते हैं और olduğsten तक रहा है थोड़ा सा अब भी जाम चल रहा है क्योकि इतना जाम चले गई फो हीटिंग नेच देख लेते हैं जैसा कि देख पा रहा है हीटिंग टमपरेचर बर थोड़े दरी वीडियो करता हूं और देखता हूं ऻिर्टिक टमपरेचर कितना तक जा रहे है जैसा के आप देख पार है 42 तक आ चुका है और अभी पी बर रहे है और इसका सभी सिस्टम प्रबबर हो चुका है तो जैसा कि मैंने आपको दिखा है ह कैसे रिपेर करके दिखाया मेने आपको तो आप मेरे चैनल में अगर नहीं हो तो प्लीज लाइक कोमेंट सब्सक्राइब करना ना भूलें इस टाइप की प्रोब्लम में अगर आप फसे हुए हैं इस टाइप की प्रोब्लम आता ही जाए यह गरे नाइटन में लगबग सिखाने के लिए बताने के लिए बस आप अगर मेरे चैनल में नहीं हो तो प्लीज लाइक कोमेंट सब्सक्राइब करना ना भूले प्लीज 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 थैंक्स फर वाचिंग